Hindi Bolegi चैनल को सब्सक्राइब करके इस घंटी को जरूर दबा लें ताकि आपको आने वाली हर वीडियो की जानकारी समय पर मिलती रहे।
नमस्कार दोस्तों, हो सकता है कि आपके साथ ऐसा कभी न हुआ हो, लेकिन क्या पता आप कभी न कभी इतनी बुरी परिस्थिति में फंस जाए कि आपके पास न खाना हो न पानी और आपको बहुत ज़्यादा प्यास लग जाए, तो क्या ऐसे में आपको अपना पेशाब पी लेना चाहिए? वैसे तो अगर वातावरण की कंडीशन के हिसाब से देखा जाए तो एक नॉर्मल इंसान एक सप्ताह बिना पानी पिए ज़िंदा रह सकता है। अगर किसी को बहुत ज़्यादा प्यास लग जाए और उसके शरीर में पानी की कमी हो जाए और वो बीमार पड़ जाए तो आर्मी के हिसाब से उस वक्त ये चीज़ें कभी नहीं पीनी चाहिए। नंबर एक शराब, नंबर दो खून और नंबर तीन समुद्र का पानी और नंबर चार पेशाब। अगर देखा जाए तो पेशाब समुद्र के पानी से ज़्यादा अलग नहीं है। पेशाब में पिचानवे प्रतिशत पानी के साथ सोडियम क्लोराइड और यूरिया घुले हुए होते हैं और समुद्र के पानी में भी छियानवे पॉइंट पाँच प्रतिशत पानी के साथ तीन दशमलव पाँच प्रतिशत सोडियम क्लोराइड घुले होते हैं। तो पेशाब पीना समुद्र के पानी पीने जैसा है। अब आप सोच रहे होंगे कि हमारे पास अगर पानी न हुआ तो पेशाब पी लेने से हमारी पानी की कमी पूरी हो जाएगी, लेकिन पेशाब पीने से आपके साथ इससे उल्ट होगा, आपके शरीर में पानी की कमी और ज़्यादा हो जाएगी। अगर आप पानी की कमी पूरी करने के लिए पेशाब को पियोगे तो आपके शरीर में पानी की कमी और भी ज़्यादा हो जाएगी और आपका ब्लड प्रेशर बहुत कम हो जाएगा, यानी बीपी लो हो जाएगा। बीपी लो होने की वजह से आपके शरीर के महत्वपूर्ण अंगों जैसे दिल, फेफड़े और गुर्दों तक बहुत ही कम मात्रा में खून पहुंच पाएगा, जिसकी वजह से ये सभी अंग खराब हो सकते हैं या फेल हो सकते हैं या काम करना छोड़ सकते हैं। और इसके साथ साथ पेशाब में यूरिया भी ज़्यादा मात्रा में होता है, जो हमारे शरीर के लिए एक वेस्ट यानी ख़राब चीज़ है और यूरिया हमारे शरीर में नहीं रहना चाहिए। इसलिए हमारी किडनी हमारे खून में से यूरिया को छानकर हमारे पेशाब में मिला देती है, जिसको हम बाद में शरीर से बाहर कर देते हैं। इसलिए अगर हम पानी की जगह पेशाब पी लेंगे तो हमारी किडनी को एक्स्ट्रा यूरिया को छानने के लिए ज़्यादा काम करना पड़ेगा, जिसके कारण हमारी किडनी फेल भी हो सकती है। इसके अलावा हमारे पेशाब में पिचासी प्रकार के अलग अलग बैक्टीरिया भी होते हैं, जो हमारे शरीर में जाकर इन्फेक्शन कर सकते हैं। इसलिए मेरी तो आप लोगों को यही सलाह है कि अगर आप ऐसी परिस्थिति में फंस जाए तो पेशाब तो कभी न पिएं, अपने आप को बचाने के लिए कोई और उपाय निकालें। आप कमेंट करके बताएं कि आप लोग ऐसी परिस्थिति में क्या करेंगे।